साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत खूबसूरत साखी लेकर आई हूँ। चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक राजा था जिसका नाम था रघुवीर। रघुवीर के दो बेटे थे, अजय और विजय। अजय और विजय दोनों जुड़वा पैदा हुए थे, इसलिए राजा समझ नहीं पा रहा था कि वो किसे अपना उत्तराधिकारी चुने। राजा ने मंत्री से सलाह की। मंत्री ने कहा, महाराज, दोनों कुमार एक दूसरे से बढ़कर हैं, फिर भी हमें तो किसी एक को ही राजा बनाना है। मंत्री कुछ देर सोचता रहा, फिर गंभीर होकर कहने लगा कि राजन, राजकुमारों के गुणों के गहन अध्ययन के लिए मुझे थोड़ा सा समय दीजिए। इस दौरान मैं उनको हर एक दृष्टि से जांच परख कर आपको अपनी राय बता दूंगा। राजा ने अपनी स्वीकृति प्रदान की और कहा, ठीक है। एक दिन मंत्री ने दोनों राजकुमारों को अपने पास बुलाया और कहा कि महाराज की इच्छा है कि आप में से किसी एक को महाराज अपना उत्तराधिकारी चुने। आज का दिन शुभ है, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि राजा बनने से पूर्व आप सर्वोत्तम दान करें। मंत्री की बात सुनकर अजय सोचने लगा कि सर्वोत्तम दान क्या हो सकता है। तभी उसे कुछ ध्यान आया। वो अपने घोड़े पर बैठ नगर में निकल गया। उसने ढेरों अशर्फियां थैले में भरकर अपने साथ ले ली थी। नगर में घूम घूम कर वो देखता रहा। उसे जो भी ज़रूरतमंद नजर आया उसने उसी को एक अशर्फी दान में दे दी। अजय पूरा दिन अशर्फियां बांटता रहा। विजय भी सर्वोत्तम दान के लिए वेश बदलकर महल से निकलकर पैदल ही नगर में चला गया। उसके पास अशर्फियां भी नहीं थी। विजय अभी कुछ ही कदम चला था कि एक बूढ़ा व्यक्ति सर पर लकड़ियों का गट्ठर उठाए आता हुआ नजर आया। वो कमज़ोर तो था ही, बोझ के कारण वो धीरे धीरे चल रहा था। उसे देख विजय को दया आ गई और विजय उससे कहने लगा कि बाबा, लाओ तुम्हारे गट्ठर को मैं तुम्हारे घर पहुंचा देता हूँ। बुजुर्ग बोला, बेटा, मैं तो जंगल से लकड़ियों को काट कर ला रहा हूँ। इन्हें बाजार में बेचकर जो पैसे मिलेंगे उसी से खाने पीने का सामान खरीदूंगा। तो विजय ने कहा, लाइए, मैं इस गट्ठर को बाजार तक ले चलता हूँ। ये कहते हुए विजय ने बुजुर्ग के सिर से लकड़ियों का गट्ठर अपने सिर पर रख लिया और उन्हें बाजार तक पहुंचा दिया। बुजुर्ग व्यक्ति ने विजय को धन्यवाद कहा।
इसके बाद विजय आगे बढ़ गया। उसने देखा कि सड़क किनारे बगीचे में कुछ बच्चे खेल रहे हैं। वो भी उनके पास खड़ा हो गया। थोड़ी देर के बाद सामने हवेली से एक गरीब बालक निकला। वो वहां आकर चुपचाप खड़ा हो गया। विजय ने उस लड़के से पूछा, क्या तुम्हारा खेलने का मन नहीं करता? लड़के ने कहा, मन तो बहुत करता है, पर मेरा मालिक आने वाला है, मुझे घर की सफाई करनी है, मुझे जूठे बर्तन साफ करने हैं, इसीलिए मैं खेल नहीं सकता। विजय ने उस बच्चे से कहा, तुम्हारी उम्र तो अभी खेलने खाने की है। उस बच्चे ने कहा, हम बहुत गरीब हैं, मेरी माँ मर चुकी है, मेरे पिता ने मुझे यहाँ नौकरी पर लगवाया है। वो बातें कर ही रहा था कि रेशमी वस्त्र पहने एक व्यक्ति वहाँ पर आ गया। बच्चे को डांटते हुए कहने लगा, तू यहाँ खड़ा है, अभी तक घर की सफाई भी नहीं हुई। वो लड़का डर कर हवेली की ओर भाग गया। विजय को इस बात का बहुत बुरा लगा। वो कुछ पल के लिए सोचता रहा। फिर उस व्यक्ति के पास जाकर बोला, श्रीमान जी, अगर आपको आपत्ति ना हो तो उस बच्चे की जगह पर आज मैं आपके घर का काम कर देता हूँ, आप उस बच्चे को खेलने दीजिए। उस धनवान व्यक्ति ने सोचा, ये तो और भी अच्छा रहेगा, वो तो बच्चा है, बड़े बर्तन नहीं उठा सकता, लेकिन ये तो पूरे घर को साफ कर देगा। खुश होकर वो व्यक्ति कहने लगा, मुझे क्या आपत्ति हो सकती है, तुम्हें बच्चे पर दया आ गई तो तुम उसकी जगह काम कर दो, हम उसे छोड़ देंगे। विजय बच्चे के पास गया और बोला, तुम खेलो, आज मैं तुम्हारी जगह काम करूंगा। बच्चे ने सुना तो खुशी से चहकता हुआ बाहर बगीचे में भाग गया। विजय ने दिन भर साहूकार के घर में काम किया। शाम को अजय और विजय दोनों महल में पहुंच गए। दोनों ने अपनी दिनचर्या मंत्री को बताई। मंत्री ने चुपचाप दोनों की बातें सुनी। फिर बिना कुछ बोले मंत्री अपने कमरे में चला गया। अगले दिन प्रातः मंत्री ने दोनों राजकुमारों को अपने पास बुलाया और कहा, कल आप लोगों ने जो दान किया, मैं चाहता हूँ आज आप दोनों कुछ कमा कर लाएं। अजय ने अपने साथ दस सिपाहियों को लिया। वो घोड़े पर सवार होकर बाहर के धनाढ्य लोगों की बस्ती में पहुंच गया। वहां जाकर अजय ने व्यापारियों से कहा, आज मुझे बहुत सारे धन की ज़रूरत है, आप लोग मिलकर मुझे एक लाख स्वर्ण मुद्राएं दो। उन व्यक्तियों ने कहा, हम इतनी मुद्राएं कहाँ से दे सकते हैं? एक साहूकार ने अजय से विनती की तो अजय ने कहा, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता, अगर धन नहीं दोगे तो मैं तुम्हें दंड दूंगा। व्यापारी डर गए। जिसके पास जो भी धन था उन्होंने तुरंत लाकर अजय को दे दिया। अजय ने अपने सेवकों को कहा कि वो सारा धन मंत्री के पास पहुंचा दें और उनसे कहना कि अजय ने दिन भर में इतना धन कमा लिया है।
दूसरी तरफ विजय ने अपने साथ वैद्य हकीमों का एक दल ले लिया। नगर के हर गली मोहल्ले में जाकर उसने बीमार व्यक्तियों का हालचाल पूछा, उन्हें मुफ्त दवा दी। जब लोगों को पता चला कि महाराज रघुवीर का पुत्र घर घर जाकर बीमारों की सेवा कर रहा है तो सभी विजय की जय जयकार करने लगे। दिन भर सेवा करने के बाद विजय शाम को महल में आ गया। अजय तो विजय से पहले ही पहुंच चुका था। मंत्री ने दोनों की बातें सुनी। पूरे दिन की घटना सुनकर मंत्री चुप हो गए। कुछ दिन यूं ही बीत गए। एक दिन मंत्री ने दोनों को फिर से बुलाया और कहा, आपने दान भी दिया और कमाया भी, अब कुछ जीत कर लाओ। अजय सिंह ने सैनिकों की टुकड़ी ली, पास के एक टापू पर हमला बोल दिया। उस टापू पर मित्र देश का कब्जा था। वहां के सैनिकों को तो हमले की आशंका भी नहीं थी। अजय के अचानक के आक्रमण से वो हैरान हो गए। शाम तक अजय के सैनिकों ने टापू पर अधिकार कर लिया। अजय ने महल में आकर मंत्री को अपनी जीत की सूचना दी। दूसरी तरफ विजय बिना कुछ खाए पिए जंगल में चला गया। उस दिन उसने उपवास रखा, ध्यान मगन होकर पेड़ के नीचे बैठा रहा। शाम को वो महल में आ गया। मंत्री ने पूछा कि तुमने क्या जीता? विजय ने कहा, आज मैं अपनी पहली लड़ाई में जीत गया। अगले दिन मंत्री दोनों राजकुमारों को लेकर राजा के सामने उपस्थित हो गए। सभी की निगाहें मंत्री पर टिकी थी। सभी जानना चाहते थे कि अगला राजा कौन होगा। मंत्री ने कहा, महाराज, मैंने अजय और विजय को सर्वोत्तम दान के लिए कहा था। अजय ने पाँच सौ स्वर्ण मुद्राएं गरीबों में बांटी, लेकिन विजय सिंह ने क्या किया ये खुद बताएगा। विजय सिंह ने कहा कि मंत्री जी ने सर्वोत्तम दान की बात कही। जहाँ तक दान का प्रश्न है वह तो अपनी चीज़ का किया जाता है। स्वर्ण मुद्राएं तो प्रजा का धन है, भला उस पर मेरा क्या अधिकार। लेकिन मैंने श्रम दान किया। मैंने बूढ़े बाबा का गट्ठर उठाया, साहूकार के घर मजदूरी करके बच्चे को खेलने का मौका दिया। मंत्री बोला, राजन, अगले दिन मैंने इन दोनों को कुछ कमा कर लाने को कहा था। अजय सिंह एक लाख स्वर्ण मुद्राएं लाया, लेकिन इसे कमाना नहीं कह सकते, क्योंकि ये धन तो व्यापारियों से डरा कर इसने छीना था। विजय सिंह बोला, मैंने दिन भर प्रजा की सेवा की, लोगों ने मुझे शुभकामनाएं दी, आशीर्वाद दिए, मेरे लिए यही सबसे बड़ी कमाई है। राजा और राजा के सभी दरबारी दोनों की बातें ध्यान से सुन रहे थे। मंत्री ने कहा, तीसरी बार इन्हें कुछ जीत कर लाना था तो अजय सिंह ने पड़ोसी राज्य का एक टापू जीत लिया, लेकिन वो पड़ोसी राजा तो हमारा मित्र है। इस टापू पर हमले से हमारे संबंधों पर असर पड़ेगा। राजा ने विजय से पूछा, तुमने क्या जीता? तब विजय ने कहा, पिताजी, मैं तो स्वयं पर ही विजय पाने की कोशिश करता रहा। मैंने व्रत रखा, प्रयास किया।
कि आलस्य, लोभ और क्रोध के विचार मेरे मन में ना आए। मनुष्य के सबसे बड़े शत्रु ही यही हैं। तब राजा ने पूछा, क्या तुम्हें इसमें विजय मिली? तब विजय ने कहा, पिताजी, मैं अपने प्रयास में सफल रहा। मंत्री ने कहा, महाराज, अब आप खुद ही फैसला कर लीजिए। गंभीर होकर राजा ने कहा, फैसला तो हो गया है मंत्री जी, राजा वही होना चाहिए जो खजाने के धन को प्रजा का धन समझे, प्रजा की भलाई जिसके लिए श्रेष्ठ काम हो और जिसने अपनी इच्छाओं पर काबू पा लिया हो। इसीलिए मैं विजय सिंह को अपना उत्तराधिकारी घोषित करता हूँ। सभी दरबारी नए राजा की जय जयकार करने लगे। साध संगत जी, अब आप सभी भी बताइएगा कि आपके अनुसार राजा का सच्चा उत्तराधिकारी कौन होना चाहिए था। अपने जवाब ज़रूर बताइएगा। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना, Dhan nirankar ji.